हाँ तो दोस्तों क्या हालचाल भाई, आज अपने चैनल पे एक ऐसी गाड़ी आई है जिसको भाई इंट्रोडक्शन की कोई ज़रूरत नहीं है। भाई 20 साल से इंडियन कार मार्केट में है और भाई आज भी इसकी बिक्री एक नई गाड़ी जैसी बिकती है। भाई सब लोगों की चाहिए थी Scorpio classic. जी हाँ, आज की इस वाली वीडियो में इसी गाड़ी के बारे में बात करते हैं, 2024 में क्या अपडेट आए हैं। तो भाई वीडियो स्टार्ट करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो। चलते इस गाड़ी की तरफ, क्या क्या अपग्रेड है या नहीं है सबके बारे में बात करते हैं। और भाई ब्लैक कलर में आई है ये गाड़ी, तो भाई मज़ा ही है, मज़ा इंटू हंड्रेड हो गया। तो बिना देरी किए दोस्तों चलते हैं अपन इस गाड़ी के इंजन की तरफ, इसके दिल की तरफ, क्या पावर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाली है। चलते हैं सबसे पहले तो आपको जो है महिंद्रा का डीजल इंजन आपको इस गाड़ी में देखने को मिलने वाला है। एम हॉक इंजन सेकंड जनरेशन देखने को मिलने वाली है, जो कि पहले से 55 किलो हल्की है। इसका पुराने जनरेशन का एयर इनटेक ऊपर से था, अब इसको जो है आगे से ही कर दिया गया है। ऑल ओवर पैकिंग इंजन की काफ़ी अच्छी है। आपको जो है हाइड्रोलिक स्टड्स भी देखने को मिलते हैं और इंसुलेशन भी काफ़ी बढ़िया किया गया है। ये वही इंजन है जो अभी आपको थार में देखने को मिलता है, महिंद्रा की एक्स यू वी सेवन हंड्रेड में देखने को मिलता है और Scorpio n में भी आपको यही इंजन देखने को मिलता है। हालांकि सबकी ट्यूनिंग अलग अलग है। ये जो पर्टिकुलर इंजन है one thirty B H P निकालता है और बाकी जो पावर स्पेक्स आपको इस गाड़ी के डिस्प्ले पे दिख ही रहे होंगे। और बात करें अपन इस गाड़ी के बारे में तो भाई आपको जो एबीएस यूनिट कंट्रोल पूरा पैक दिया गया है। फ्रंट से लुक दोस्तों गाड़ी का काफ़ी बढ़िया आता है, एक बिल्कुल चीता नहीं होता वैसा लुक आता है इस गाड़ी का। और बात करें अपन इस गाड़ी के फ्रंट से तो सबसे पहले अपन चलते हैं इस गाड़ी की हेडलाइट की तरफ। हेडलाइट की बात करें दोस्तों, आपको जो वही पुरानी स्टाइल की हेडलाइट आपको देखने को मिलती है, जिसकी वजह से ये गाड़ी काफ़ी अच्छी फेमस भी हुई थी। लो बीम हाई बीम देखने को मिलता है। नीचे की तरफ चले तो आपको जो है नई डीआरएल देखने को मिलती है और फॉग लाइट आपको जो है पुरानी जनरेशन में थी वैसी फॉग लाइट आपको इस गाड़ी में रिटेन करती हुई देखने को मिलने वाली है। ऑल ओवर लुक बढ़िया है। सबसे पहले चलते हैं अपनी इस गाड़ी की ग्रिल की तरफ। ग्रिल की बात करें आपको जो ये क्रोम फिनिश में दिया गया है, महिंद्रा का नया लोगो आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। बाकी जो है पूरा मैट फिनिश में दिया गया है। नीचे आपको जो है एक सिल्वर कलर की क्लैडिंग भी दी गई है, जो कि मेरे हिसाब से बढ़िया है। ऑल ओवर लुक देखो भाई, साइड से फ्रंट से क्या दिखती है गाड़ी, इसी वजह से ये गाड़ी बिक भी रही है। अब चलते हैं दोस्तों अपन इस गाड़ी के टायर की तरफ। हाँ तो भाई आपको नए अलॉय इस गाड़ी में अब देखने को मिलते हैं। पुरानी जनरेशन से कंपेयर कर रहा हूँ मैं, अब यूँ मत बोलना भाई 2 साल बाद भी यही बोल रहा हूँ, ठीक है। पुरानी जनरेशन में से आपको नए अलॉय इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। अलॉय प्रोफाइल की बात करें तो आपको जो है सत्रह इंच के अलॉय देखने को मिलते हैं। Two thirty five sixty five R seventeen आपको जो है इस व्हील का डायमीटर देखने को मिलता है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक देखने को मिलते हैं। इंडिकेटर जो है कांच से शिफ्ट होकर अब साइड में आ गया। पहले यहाँ मिरर पे आता था, अब जो है इंडिकेटर साइड में शिफ्ट हो गया है। और साइड में चलते तो आपको जो है डोर हैंडल दिए गए हैं, बॉडी कलर ही दिए गए हैं, जो कि मेरे हिसाब से नहीं बताऊंगा तो भी चलेगा। टॉप मॉडल है दोस्तों। Scorpio की जो बैजिंग आती थी पहले नीचे डोर के नीचे, वो अब चेंज कर दी गई है। अब थोड़ा इसको ट्वीक कर दिया है, थोड़ी डिज़ाइन चेंज कर दी गई है। नीचे आपको जो है फुट स्टेप भी दिया गया है, जो कि मेरे हिसाब से भाई इस गाड़ी के हिसाब से तो मैंडेटरी होना चाहिए। हाइट काफ़ी है, जो बुज़ुर्ग लोग हैं घर में उनको चढ़ने में काफ़ी दिक्कत आएगी।
पर ये जो गाड़ी है दोस्तों काफ़ी यंग जनरेशन ही चलाती है, बुजुर्ग कम ही चलाते हैं इस गाड़ी को। ऑल ओवर जो लुक है गाड़ी का मस्त है, मेरे हिसाब से कॉम्पिटिशन भी होना चाहिए। सफारी क्लासिक इसकी कॉम्पिटिशन में लॉन्च हो जाए तो मज़े ही आ जाए, हालांकि होगी नहीं, चलो छोड़ो। चलते हैं इस गाड़ी के रूफ की तरफ। रूफ की बात करें तो आपको जो है रूफ रेल दिए गए हैं, काफ़ी बढ़िया दिख रहे हैं। और अब चलते हैं इस गाड़ी के रियर प्रोफाइल की तरफ। रियर प्रोफाइल से भी गाड़ी एक नंबर दिखती है, मतलब मैं बार बार बोल रहा हूँ, पर इस गाड़ी का लुक जो है ना, ये मेन पर्पज़ इस गाड़ी का लुक ही है ना। तो ये गाड़ी फीचर की वजह से बिकती है ना किसी और चीज़ की वजह से बिकती है। इसका जो लुक की वजह से इस गाड़ी की बिक्री काफ़ी अच्छी है। आपको जो है टेल लाइट देखने को मिलते हैं लंबे लंबे, जो पुराने जनरेशन में आते थे वैसे टेल लाइट आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। ऊपर की बात करें आपको जो है स्टॉप माउंट देखने को मिलता है जो कि हेलोजन में है। मेरे हिसाब से दोस्तों ये आपको एलईडी देखने को मिल सकता था, चलो छोड़ो। बाइक पर आपको देखने को मिलता है महिंद्रा का नया ट्विन पीक लोगो आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। कैमरा का ऑप्शन दिया गया है, Scorpio classic and S eleven की बेजिंग देखने को मिलती है, माइक्रो हाइब्रिड की बेजिंग देखने को मिलती है ये डोर खोलने के लिए। और ऑल ओवर लुक बढ़िया है, काफ़ी लंबी गाड़ी है। और आगे बात करने से दोस्तों सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इस गाड़ी की चाबी की तरफ। तो क्या की आपको इस गाड़ी की देखने को मिलती है, तो भाई आपको वही लॉक अनलॉक काफ़ी बेसिक चाबी देखने को मिलती है और बीच वाले बटन से गाड़ी हॉन्क करेगी। काफ़ी बेसिक चाबी देखने को मिलती है, मतलब महिंद्रा की सारी गाड़ियों में एक ही चाबी आती है। मेरे हिसाब से भाई अब तो इस कंपनी को चेंज कर देना चाहिए, सब में तो एक ही चाबी क्यों ही देगी कंपनी। चलो चलो जाने दो। अब चलते दोस्तों अपन इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ। सबसे पहले अपन door handle driver side door की बात कर लेते हैं। डोर की बात करें दोस्तों आपको जो है विंडो के कंट्रोल देखने को मिलते हैं। विंडो की बात करें आपको जो है ड्राइवर साइड की ऑटो अप डाउन विंडो देखने को मिलती है और नीचे जो रियर विंडो है उसको लॉक करने का भी ऑप्शन दिया गया है। ये पैनल आपको ग्लोसी में देखने को मिलता है। डोर अनलॉक करने के लिए है ये और काफ़ी रगेड दिया गया है, हालांकि गाड़ी रगेड ही है। नीचे आपको स्पीकर दिया गया है और यहाँ पे मैगजीन होल्डर ही है, बोतल होल्डर नहीं है। क्यों भाई महिंद्रा दिया करो यार। चलो इंटीरियर की बात करते हैं। आपको जो है नया स्टीयरिंग देखने को मिलता है, वही आपको ट्विन पिक वाला लोगो। सीट के एडजस्टमेंट आपको यहाँ देखने को मिलते हैं। लंबार सपोर्ट इसमें आपको एडजस्टेबल नहीं देखने को मिलने वाला है। ऑल ओवर सीट देख लो भाई, वही बेसिक सीट जो पहले आती थी वही है। ये आपको फ्यूल लिड खोलने का बटन है, ये डिफोगर का बटन है, लाइट एडजस्ट करने के लिए, और ये आपके O R V M adjust करने के लिए है। ड्राइवर साइड एसी के कंट्रोल आपको यहाँ देखने को मिल जाते हैं। क्रोम की भाई सराउंडिंग दी गई है और ये आपका की फॉब लगता है यहाँ। हालांकि भाई बढ़िया चीज़ है, पुराना जो देसी स्टाइल है की लगाने, कीलेस एंट्री नहीं, वैसे भी नहीं, वैसे भी नहीं देगी कंपनी को, पता है ये गाड़ी कौन चलाते हैं। चलो भाई सबसे पहले अपन बात कर लेते हैं इसके स्टीयरिंग व्हील की तरफ। स्टीयरिंग के इस साइड के जो कंट्रोल है वो आपकी एम I D control करते हैं और ये जो आपको you type का पूरा ग्लोसी एक दिया गया है, जैसा मैंने आपको बताया, ये आपको एम I D voice phone उठाना वगैरह का कंट्रोल दिए गए हैं। ये आपको क्रूज़ कंट्रोल दिए गए हैं। इस गाड़ी में भी क्रूज़ कंट्रोल आता है और मेरी X U seven hundred X five में नहीं आता है।
अब जो मैंने पहले ली थी। चलो भाई <laughs> इसके डिस्प्ले की बात करते हैं। डिस्प्ले में आपको जो है सबसे पहले वही आपको जो है देसी स्टाइल देखने को मिलता है। आपको जो है फ्यूल और जो टेम्परेचर है वो डिजिटल देखने को मिलता है, गियर इंडिकेटर देखने को मिलता है। ऊपर आपको जो है डी एफ का लेवल बताएगा। ये आपको जो है ट्रिप रिसेट और जो मल्टी इन्फॉर्मेशन जो छोटी एम आई डी है उसको कंट्रोल करने के बटन दिए गए हैं। सेंटर में चलते हैं दोस्तों। सेंटर की बात करें तो भाई सेंटर भी काफ़ी अच्छा दिया गया है इस गाड़ी का, और ये आपको जो है सेंटर एसी कंट्रोल देखने को मिलते हैं। बीच में आपको जो है अब बड़ी डिस्प्ले देखने को मिलती है जो कि ठीक है, पर इसका जो यूआई है अच्छा नहीं है। आफ्टर मार्केट जाके मैं अगर ये गाड़ी लूँगा तो मैं आफ्टर मार्केट जाके चेंज ही कराऊँगा इसको। नीचे आपको जो है एसी के कंट्रोल मिलते हैं। ऑटो एसी आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। ऑटो मतलब जो टेम्परेचर कंट्रोल है वो आपको देखने को मिलता है। नीचे आप बात करें आपको जो है हैजर्ड लाइट के कंट्रोल देखने को मिलते हैं। ऑटो स्टार्ट स्टॉप का फंक्शन आपको इस गाड़ी में देखने को मिलता है। सिक्स गियर का ट्रांसमिशन आ गया है। केबल शिफ्ट टेक्नोलॉजी महिंद्रा ने इसमें इंट्रोड्यूस कर दी है। नीचे आपको जो है पूरा पियानो वुडन टाइप फिनिश दिया गया है। ये आपको चार्जिंग सॉकेट और साइड में फ़ोन रखने की स्पेस प्रोवाइडेड है। और जो दोस्तों महिंद्रा ने केबल शिफ्ट टेक्नोलॉजी इंट्रोड्यूस की है उसकी वजह से जो गियर के वाइब्रेशन थे काफ़ी हद तक कम हो गए हैं। बिल्कुल स्मूथ चलता है अब गियर, जो ट्रेबल है गियर का वो भी कम हो गया है। एक बार दोस्तों मैं आपको इस गाड़ी को स्टार्ट करके बताता हूँ। हालांकि वॉइस ओवर कर रहा हूँ मैं, आपको पता नहीं चलेगा, पर मैं मेरे एक्सपीरियंस से बता रहा हूँ काफ़ी गाड़ी काफ़ी साइलेंट हो गई है। हालांकि बहुत सारे रिव्यू आपने देख लिए होंगे इससे पहले, पर मेरा रिव्यू <laughs> बहुत इंपॉर्टेंट है। सब्सक्राइब करो भाई चैनल को। चलो भाई आगे बात करते हैं। तो आपको जो है छः गियर और रिवर्स आपको मैंने बता ही दिया था। पूरा क्रोम की सराउंडिंग दी गई है, नीचे पूरा लेदर दिया गया है। नीचे जो आपको है हैंड ब्रेक दिया गया है। ये कुछ कभी स्पेस छोटा मोटा सामान रखने के लिए। चलो चलते हैं ऊपर की तरफ। ऊपर की बात करें आपको जो है I R V M manually देखने को मिलता है। उसके ऊपर आपको जो है सनग्लास होल्डर देखने को मिलता है। पहले जो इससे पहले जो गाड़ी आती थी उसमें आपको जो है यहाँ हेलोजन देखने को मिलता है। अब जो है हेलोजन और ऊपर शिफ्ट कर दिया गया है। साइड में आपको जो है एक ग्लास देखने को मिलता है जो पैसेंजर साइड वाला सनराइजर है उसमें। जो ड्राइवर साइड वाला है जैसा मैंने आपको बताया ड्राइवर साइड में आपको नहीं देखने को मिलता है। ऑल ओवर डैशबोर्ड की लुक काफ़ी रगेड और काफ़ी अच्छी है। मॉडर्निस्ट किया गया है इस बार इसको। चलते हैं इस गाड़ी के डैशबोर्ड की तरफ। डैशबोर्ड में भाई काफ़ी एडिक्वेट स्पेस आपको दी गई है। थार में तो भाई बिल्कुल ही नहीं आती, उससे तो बढ़िया ही है। ठीक है, आ, गाड़ी का सामान काफ़ी अच्छी तरीके से रख सकते हो। एस आर एस की बेजिंग, Scorpio की क्रोम फिनिश में आपको इस गाड़ी में बेजिंग देखने को मिलती है। ये है ऑल ओवर इस गाड़ी का फ्रंट। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी के रियर सीट की तरफ। साइड में आपको जो है विंडो कंट्रोल दिए गए हैं। और बात करें आपको जो है यहाँ ये पता नहीं क्यों दिया है भाई, भगवान जाने, ना तो फ़ोन रख सकते हैं ना किसी काम का है। चलो नीचे बोतल होल्डर दिया गया है। ऑल ओवर गाड़ी का डोर भी ठीक ही है। चलते हैं अब इस गाड़ी की सीट्स की तरफ। काफ़ी बेंच टाइप की सीट दी गई है। दो हेडरेस्ट देखने को मिलते हैं, एक आपको आर्मरेस्ट देखने को मिलता है सेंटर में, जो कि कंपनी ने दया खा के दे दी है, वरना नहीं देते ये भी। चलो जाने दो। फ्लैट सीट्स आपको इस गाड़ी में देखने को मिलती है। नीचे आपको जो है लंबार सपोर्ट काफ़ी अच्छा है। इन बातों से कोई मतलब ही नहीं है भाई, गाड़ी तो बढ़िया बिकती है इनकी।
चलो सीट, ड्राइवर सीट के पीछे आपको जो है फ़ोन रखने की जगह अब यहाँ दी गई है, जो वो यूजलेस थी वो तो यूजलेस ही रह गई। दोनों साइड आपको एक फ़ोन रखने की स्पेस दी गई। सेंटर में आपको एसी वेंट देखने को मिलते हैं। दो बोतल होल्डर आपको इस गाड़ी में देखने को मिलते हैं। जो इसका जो फ्लोर है काफ़ी हद तक फ्लैट आपको इस गाड़ी का देखने को मिलता है। ये तो हो गई भाई मोटा मोटी बात। अब चलते हैं भाई इस गाड़ी के इंटीरियर की तरफ, बैठ के देखते हैं भाई क्या कंफर्ट आता है। मेरी हाइट भाई ठीक ठाक है, एक नॉर्मल पर्सन की होती है उतनी हाइट मेरी आपको देखने को मिलती है। चलो हेड जो अपनी लेग स्पेस है वो ठीक ठाक दी गई है, दो उंगली जितनी मेरे को आपको लेग स्पेस देखने को मिलती है। हालांकि मैं ये गाड़ी लूँगा तो मैं चलाऊँगा ही, बैठूंगा नहीं, ठीक है। जो अपना लंबार सपोर्ट है वो भी आपको ठीक ठाक देखने को मिलता है। जो सेंटर हम्प है काफ़ी हद तक फ्लैट देखने को मिलता है, जो कि लग्जरी जो गाड़ियाँ आती हैं उनमें काफ़ी ऊंचा दे, देते हैं। हालांकि फोर व्हील ड्राइव होती है और छोटी भी होती है। चलो ये है साइड स्पेस, आप देखो तो भाई काफ़ी फ्लैट दी गई है। आपको जो है हेडरेस्ट देखने को मिलता है। ये मैंने आपको डोर हैंडल बताया ही था, आगे जैसा दिया गया है वैसा ही दिया गया है। ऑल ओवर रगेड है। बीच में आपको जो एक ही लाइट देखने को मिलती है, जो आगे वाली जो लाइट है वही आपको पीछे भी शेयर करने को मिलेगी, जो बिल्कुल सेंटर में दी गई है ऑल ओवर गाड़ी के, जो वो आपका जो बी पिलर होता है उसके बिल्कुल पैरेलल दी गई है ये गाड़ी। ये लाइट ऑल ओवर डैशबोर्ड काफ़ी अच्छा दिया गया है गाड़ी का। ये आपको जो है आर्म रेस्ट देखने को मिलता है, ड्राइवर साइड पैसेंजर साइड दोनों साइड दिया गया है। आगे से मैं बता नहीं पाया क्योंकि जो है इसमें पॉलीथीन लगी है, नई गाड़ी है बिल्कुल, ठीक है। तो आपको जो है आर्म रेस्ट भी काफ़ी ठीक ठाक दिया गया है, मोटा है और बढ़िया है हाथ रखने के हिसाब से। अब चलते हैं दोस्तों इस गाड़ी के रियर की तरफ। रियर में भी कुछ छूट गया था उसकी बात कर लेते हैं। रियर की सीट्स की बात करें तो आपको जो है ठीक ठाक सीट दी गई है। दो स्पीकर यहाँ दिए गए हैं, जो आपको जो सेंटर्स वाली सीट आती है वहाँ स्पीकर प्रोवाइडेड नहीं किए गए हैं। ऑल ओवर ये है। स्टॉप लाइट आपको दी गई है बिल्कुल छोटी सी, जो मैंने आपको बाहर से बताई थी, हेलोजन है वही दी गई है। पूरा पुष्टा दिया गया है भाई, और डोर हैंडल दिया गया है एक मामूली सा। मैं बता रहा हूँ भाई, सफारी जो डाइकोर आती थी ना 2009 में, उसका बैक वाला डोर इससे ज़्यादा अच्छा है। पर कोई बात नहीं भाई, ये गाड़ी रगेड है बिल्कुल अर्बन एरिया के हिसाब से ही है। सीट्स बात करें तो दो साइड से फेसिंग सीट्स आपको देखने को मिलती है। बाकी लगेज रखने के हिसाब से भी ठीक है। ये आपको जो है एक बेल्ट देखने को मिलता है जो कि सीट को होल्ड करता है, ठीक है। और एडल्ट्स नहीं बैठ सकते हैं एक तो इस सीट में, बच्चे बैठ सकते हैं बिल्कुल, कोई दिक्कत नहीं है। एडल्ट्स बैठेंगे तो उनको काफ़ी एडजस्ट करके बैठ बैठना पड़ेगा। और एक जो मेन चीज़ इस गाड़ी में होगी जो कि लगेगी बेस ट्यूब, मतलब इसका साउंड सिस्टम अच्छा नहीं है, या तो बेस ट्यूब लगेगी या तो कुछ चेंजेस होंगे बेसिकली इसमें, बेस ट्यूब को तो लगनी ही है। ऑल ओवर ठीक है। नीचे आपको जो है दो सेंसर देखने को मिलते हैं और आपको जो है spare tyre spare tyre mount होता हुआ देखने को मिलने वाला है। नीचे दो रिफ्लेक्टर भी दिए गए हैं। ऑल ओवर ठीक है भाई गाड़ी, ठीक तो क्या है, बढ़िया ही है, मस्त बिक रही है। ये थी ऑल ओवर मेरी तरफ से गाड़ी, काफ़ी बढ़िया है। और मैंने आपको बताई था जैसे दो सेंसर सेंसर दिए गए हैं और मैंने आपको बताया पीछे चढ़ने के लिए ये आपको दिया गया है, जो कि काफ़ी बढ़िया है, रगेड है, स्ट्रॉन्ग है। और ऑल ओवर ये थी भाई अपनी तरफ से Scorpio classic. भाई चैनल को सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को लाइक कर दो, इधर डीजल डालने के लिए आपको जो है जगह दी गई है। Thank you very much.